Hello everyone, welcome to our channel. मैं हूं ऐश्वर्या। बच्चेदानी जब ovulation होता है तब बच्चेदानी का जो रंग रूप है, आकार है, वो सब कुछ चेंज हो जाता है। आसान शब्दों में अगर आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँ तो क्यों चेंज होता है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जानना। ovulation के समय और पीरियड के समय आमतौर पर बच्चेदानी काफ़ी ज़्यादा चेंज होते आता है, हर महीने होता है। अब प्रेगनेंसी के समय बच्चेदानी तब चेंज होगा जब आपकी प्रेगनेंसी रुकेगी, लेकिन ovulation तो हर महीने आपको होता है, पीरियड्स हर महीने आता है, तो बच्चेदानी में तो चेंज हर महीने आपको महसूस होता होगा, या फिर होता ही आपको महसूस हो या ना हो, लेकिन बच्चेदानी में चेंज होता ही है। जैसे कि वो क्या उस वक्त उसके चेंज होते हैं, वो कैसे आकार में हो जाता है, कहाँ पे उसकी पोजीशन होती है, चलिए इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले अगर बात करें पीरियड के समय, तो पीरियड के समय जो बच्चेदानी है वो बिल्कुल लो हो जाता है, बिल्कुल नीचे की तरफ आ जाता है। क्यों? क्योंकि उस वक्त पीरियड का समय होता है और जो भी गर्भाशय में मौजूद ब्लीडिंग्स होती हैं वो बाहर निकलती हैं। उस वक्त पीरियड के समय बच्चेदानी खुला भी होता है, जिससे कि जो भी पीरियड के जो भी स्टोर हुए हैं एक महीने से, वो सारा कुछ बाहर निकले। निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, यूट्रस को क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, टॉक्सिक पदार्थ को निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जिससे कि एक वुमेन का हेल्थ है वो काम हो, कूल हो सके और हर एक बीमारियों से लड़ने की क्षमता भी देता है और हर एक बीमारी को बाहर निकालता है। खासकर इनफर् इनफर्टिलिटी प्रॉब्लम को दूर करता है। अगर पीरियड सही से आता है तो आपकी आधे इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम तो सॉल्व है यहीं पे। तो इसलिए उस वक्त bachedani ka munh khulna ज़रूरी होता है पीरियड को आने के लिए। दूसरा, उस वक्त जब ovulation होता है, ovulation क्या, जब एग रिलीज़ होता है, ठीक है, फेलोपियन ट्यूब में आता है, स्पर्म के साथ फर्टाइल होने के लिए तैयार करता है खुद को, तो उस वक्त भी बच्चेदानी का मुंह खुला होता है। बच्चेदानी का मुंह खुला इसलिए होता है कि स्पर्म एंटर कर सके, फेलोपियन ट्यूब तक पहुंच सके और एग से फर्टाइल हो सके। बच्चेदानी का मुंह बंद होगा तो प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होगी। बच्चेदानी उस वक्त थोड़ा सा ऊपर होता है, पीरियड के दौरान काफ़ी नीचे होता है, लेकिन जब ovulation का टाइम होता है तो थोड़ा सा ऊपर हो जाता है। तो इस वक्त जो बच्चेदानी है काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है, काफ़ी ज़्यादा नर्म हो जाता है बिल्कुल। और इस वक्त जो बच्चेदानी है वो काफ़ी ज़्यादा हाइड्रेटेड रहता है, क्योंकि उस वक्त कंटिन्यूअस वहाँ से डिस्चार्जेस वगैरह आपको दिखेंगे, म्यूकस वगैरह निकलता रहेगा, ठीक है। म्यूकस काफ़ी ज़्यादा स्टिकी होते हैं, काफ़ी ज़्यादा बात करें तो काफ़ी लचीले होते हैं, काफ़ी स्ट्रेचेबिलिटी होती है उस म्यूकस में। तो वहाँ से कंटिन्यू तीन से चार दिनों तक आपको ये डिस्चार्जेस दिखते रहेंगे और बच्चेदानी का मुंह काफ़ी खुला होता है, नर्म होता है, हाइड्रेटेड होता है। तो ये ovulation के टाइम बच्चेदानी कुछ ऐसा होता है। अगर आपने ovulation के दिनों में कंसीव कर लिया तो फिर बच्चेदानी जो है, जैसे ही गर्भाशय में गर्भ आरोपित होगा, आपका बच्चेदानी जिस मिडिल फॉर्म में था अब ऊपर की ओर चला जाएगा और ऊपर की ओर जाएगा तो गर्भाशय का मुंह पूरी तरीके से बंद हो जाएगा। बंद होना इसलिए ज़रूरी है कि जो गर्भ धारण हुआ है तो बच्चे को किसी तरीके का कोई बैक्टीरिया, कोई इन्फेक्शन नहीं जा सके, इसलिए गर्भाशय का मुंह बंद होता है। तो ये कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं। उस वक्त भी जो गर्भाशय का मुंह बंद होता है तो यहाँ पे म्यूकस प्लग होता है और म्यूकस प्लग ही बच्चे के अंदर, गर्भ के अंदर कुछ भी जाने से रोकता है। तो म्यूकस प्लग जो लगा होता है वहाँ से भी हल्के हल्के मात्रा में आपको म्यूकस निकलते हुए दिखते रहेंगे प्रेगनेंसी के दौरान। तो अगर गर्भ धारण करना है तो आपको अपने महीने के बीच के समय में जब ovulation होता है तभी आपको कंसीव करने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। उस वक्त अगर आप ट्राई करते हो तो कंसीव कर सकते हो। तो इसलिए ovulation के टाइम को ट्रैक करो कि आपका ovulation कब होता है, रेगुलर हो या इर्रेगुलर हो, महिलाओं को ovulation होता ही है, हो रहा है या नहीं हो रहा, तो एक बार अपने एग की क्वालिटी के लिए, ovulation के लिए फॉलिकल स्टडी ज़रूर करवाना ovulation की जानकारी रखने के लिए। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट करते जाएँ। धन्यवाद।